नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम बात करेंगे एक महीने में वेट लॉस के लिए सबसे ज्यादा असरदार एक्सरसाइज और डाइट टिप्स के बारे में तयार हो? ये टिप्स न केवल आपको वजन कम करने में मदद करेंगे, बल्कि आपको फिट और स्वस्थ भी बनाएंगे चलो शुरू करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ बेहतरीन एक्सरसाइज की जो आपके शरीर के विभिन्न हिस्सों की चरबी को कम करने में मदद करेंगी सबसे पहले पैरों की चरबी कम करने के लिए आप लंजेस और स्क्वैट्स कर सकते हैं ये exercise न केवल आपके पैरों को टोन करेंगी, बलकि आपकी मानस्पेशियों को भी मजबूत बनाएंगी. लंजेज के लिए सीधे खड़े होकर एक पैर आगे बढ़ाओ और नीचे की तरफ छुग जाओ. ये आपके पैरों और ग्लूट्स को टारगेट करता है. फिर वापस सीधे खड़े हो जाओ और दूसरे पैर से दोहराओ. इसे 10, 15 बार दोहराएं और धीरे धीरे अपनी क्षमता के अनुसार बढ़ाएं. स्कुएट्स के लिए आप अपने पैरों को कंधे की चौड़ाई पर रखकर नीचे बैठ जाओ. जैसे आप कुर्सी पर बैठ रहे हो. ये आपके क्वाड्स, हेंस्ट्रिंग्स और ग्लूट्स को टोन करता है. फिर वापस सीधे खड़े हो जाओ. इसे भी 10, 15 बार दोहराएं और धीरे-धीरे बढ़ाएं. ये दोनों एक्सरसाइज पैरों की चर्वी को जल्दी कम करने में मदद करती हैं. नियमित रूप से करने पर आपको जल्दी ही फर्क नजर आएगा. अब चलते हैं कमर और साइड की चर्वी कम करने की एक्सरसाइज पर. ये एक्सरसाइज आपके कोर को मजबूत बनाएंगी और आपको एक टोन्ड लुक देंगी. साइड लेग रेजिज और हिप थ्रस्ट्स यहां बहुत असरदार हैं. ये एक्सरसाइज आपके हिप्स और साइड्स को टार्गेट करती हैं. साइड लेग रेजिज के लिए आप अपने एक करवट पर लेट जाओ और दूसरे पैर को उपर उठाओ. फिर नीचे लाकर दोहराओ. इसे 15-20 बार करें और फिर दूसरी तरफ बदलें. हिप थ्रस्ट के लिए आप अपनी पीट के बल लेट जाओ, पैरों को जमीन पर रख कर, कमर को उपर उठाओ और फिर नीचे लाकर दोहराओ. इसे भी 15-20 बार करें. ये एक्सरसाइज कमर और साइड की चरवी को कम करने में बहुत मदद करती हैं. इन्हें नियमित रूप से करने से आपकी कमर स्लिम और टोन हो जाएगी. अब बात करते हैं डाइट की. सही डाइट के बिना वेट लॉस संभव नहीं है. एक बैलेंस डाइट लेना बहुत ज़रूरी है. इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स का सही संतुलन होना चाहिए. ब्रेकफास्ट में आप और्ट्स या पोहा ले सकते हो. ये दोनों ही हलके और पॉस्टिक होते हैं. लंच में ब्राउन राइस या रोटी के साथ द नेवे या दही. ये आपको भूख लगने पर तुरंत एनरजी देंगे और जंक फूड से बचाएंगे. जंक फूड से दूर रहो और मीठे ड्रिंक्स को छोड़ दो. ये आपके वेट लॉस के प्रयासों को नुकसान पहुँचा सकते हैं. पानी खूब पीयों कम से कम 8-10 गिलास दिन में. ये आपके शरीर को हाइडरेटेड रखेगा और मेटाबॉलिजम को बढ़ाएगा. एक और अहम बात, लगातार बने रहना बहुत जरूरी है. बिना रुखे अपने रूटीन को फॉलो करें. रोजाना एक्सरसाइस करो और हेल्धी डाइट फॉलो करो ये आपके वेट लॉस जर्णी को सफल बनाएगा. आपको फर्क जरूर नजर आएगा. धीरे धीरे आप अपने शरीर में बदलाव देखेंगे और यह आपको और प्रेरित करेगा. एक महीने तक इस रूटीन को फॉलो करो और आप देखेंगे अपने गोल हासिल करते हुए. यह न केवल आपके वजन को कम करेगा, बलकि आपको एक स्वस्त जीवन शैली भी देगा. तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो. उम्मीद है कि आपको ये टिप्स पसंद आये हो में. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक करो और सब्सक्राइब कर इससे हमें और भी अच्छे वीडियो बनाने की प्रेड़ना मिलेगी. और कमेंट्स में जरूर बताएं कि आपको और किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए. आपकी राय हमारे लिए बहुत महत्वपूर है. मिलते हैं अगले वीडियो में. तब तक के लिए स्टे फिट, स्ट से बड़ी दॉलत है.